हेलो ब्यूटीफुल सोल्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब मज़े में होंगे। Welcome to my YouTube channel positive vibes. और आज हम लोग बात करेंगे ब्लू कलर के ड्रैगन फ्लाई के बारे में। अगर आपको ये कलर का ड्रैगन फ्लाई बहुत टाइम से बार बार दिख रहा है या फिर आप कहीं पर भी जा रहे हो और इस ड्रैगन फ्लाई को इनकाउंटर कर रहे हो, तो universe आपको क्या-क्या मैसेज देना चाहता है और आपके एंजल्स और आपके स्पिरिट गाइड आपको किन-किन बातों के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं जो बहुत ही जल्दी आपकी लाइफ में एंटर होने वाली हैं, जहाँ आपको शायद इंकरेजमेंट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है जो आपके एंजल्स आपको दे रहे हैं कि आपको गिव अप नहीं करना है। तो चलिए जो भी मैसेजेस ब्लू कलर के ड्रैगन फ्लाई के साथ एसोसिएटेड हैं या फिर रिलेट करते हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो जब भी आपको ब्लू कलर का ड्रैगन फ्लाई बहुत ज़्यादा दिख रहा है तो कहीं ना कहीं वो आपको रिमाइंड करवाना चाहता है कि अगर आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट सिचुएशन चल रही है, जब बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग सिचुएशन चल रही है, तो वो कहीं ना कहीं एक रीज़न की वजह से आपकी लाइफ में आई है, वो आपको कोई लेसन लर्न करवाना चाहती है। तो आप अपने लेसन लर्निंग के ऊपर ज़्यादा कंसंट्रेशन लगाइए और फिर उससे मूव ऑन हो जाइए, क्योंकि आपकी लाइफ में बहुत ही जल्दी एक नई बिगनिंग स्टार्ट होने वाली है, एक नई जर्नी स्टार्ट होने वाली है। जो भी चैलेंजिंग सिचुएशन अभी के लिए चल रही है उससे लिया हुआ लेसन आप अप्लाई करोगे अपनी जो नई जर्नी आपकी स्टार्ट होने वाली है उसमें। तो आपको जब भी ब्लू कलर के ड्रैगन फ्लाई दिखे तो आप चैलेंजिंग सिचुएशन से हारिए मत, गिव अप मत कीजिए, आप उसको फेस कीजिए, उसके साथ फाइट कीजिए और अपने लेसन को लर्न कीजिए और मूव ऑन हो जाइए। चीज़ों के साथ स्टिक मत होइए और उसको जो भी आप लेसन्स को लर्न कर रहे हो उसको अप्लाई करने की कोशिश कीजिए अपने आने वाली लाइफ के अगले जो मोमेंट्स हैं उनमें। और ब्लू कलर का ड्रैगन फ्लाई आपको रिमाइंड करवाता है कि आपके हार्ट चक्रा की अवेकनिंग हो रही है और आपको जो भी नए चेंजेस आने वाले हैं उनको अप्रिशिएट करना है और उसको एक हैप्पीनेस स्पिरिट के साथ welcome करना है। तो जो भी चेंजेस आपकी लाइफ में आने वाले हैं उनको एक बहुत ही एंथुसियाज्म के साथ, एक हैप्पी स्पिरिट के साथ welcome कीजिए। आपकी ब्लेसिंग्स आपके पास बहुत जल्दी पहुंचने वाली हैं in the form of prosperity, समृद्धि के रूप में वो आपके पास आएंगी और आपकी लाइफ में बहुत अच्छे अच्छे करियर चेंजेस भी होंगे जो डेफिनेटली आपको प्रॉस्पेरिटी की तरफ लेके जाएंगे। जो भी आप चाहते हो, आप दिल से करना चाहते हो, वो अब आपको जो अपॉर्चुनिटी है वो अब आपको मिलेगी और आप पूरे दिल से अगर उस चीज़ को करोगे तो आपको डेफिनेटली सक्सेस भी मिलेगी और प्रॉस्पेरिटी अपने आप आ ही जाएगी।
लेकिन आपको अगर किसी भी चीज़ की ज़रूरत है इस मोमेंट ऑफ टाइम के ऊपर, तो वो वही है कि आपको अपने आप के ऊपर ट्रस्ट रखना है, अपने डिवाइन पावर के ऊपर फेथ रखना है और जो भी आप करना चाहते हो अपने ड्रीम्स को अचीव करने के लिए उनको करते रहना है, डोंट गिव अप स्पिरिट के साथ। और अगर आपको ब्लू कलर का ड्रैगन फ्लाई दिख रहा है तो वो कहीं ना कहीं सिंबलाइज करता है, वो कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट करता है कि आप में बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिविटी है। तो आप उन क्रिएटिविटी को सरफेस पे लेके आइए और क्रिएटिव थिंग्स करने की कोशिश कीजिए। और जब आप वो चीज़ें करेंगे, जो क्रिएटिविटी आपके अंदर है उस क्रिएटिविटी को आप सरफेस पे लेके आएंगे और चीज़ों में लेके आएंगे, तो आप अपनी सक्सेस को डेफिनेटली पा लेंगे। गुड इंटेंशंस के साथ अपनी क्रिएटिव थिंग्स को करना स्टार्ट कीजिए तो आपको बहुत अच्छी वाली सक्सेस डेफिनेटली मिलेगी। आप जैसे हो वैसे रहिए, ऑथेंटिक रहना अब बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। और अपने आप को क्लियर, क्लैरिटी के साथ एक्सप्रेस कीजिए जो भी आप करना चाहते हो, तभी आप अपनी हाईएस्ट पोटेंशियल पे पहुंच पाओगे। तो कोई भी अगर आप रिस्क लेना चाहते हो, जो कोई भी ऐसी अपॉर्चुनिटी जो आपको दिख रही है कि आप उसको ग्रैब कर सकते हो, तो करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि वो आपको बहुत ही जल्द आपकी सक्सेस से मिलाएगी, आपके ड्रीम अचीवर से मिलवाएगी। तो जब भी आपको इस कलर की ड्रैगन फ्लाई दिख रही है तो आपके पास जो भी चीज़ें हैं उसके लिए ग्रेटफुल रहिए, एक ग्रैटिट्यूड शो कीजिए जो आपको हमेशा करना चाहिए। सिर्फ जब आपको ये कलर की ड्रैगन फ्लाई दिख रही है तभी नहीं, आपको हर रोज़ भगवान को thank you बोलना चाहिए, अपने डिवाइन पावर को thank you बोलना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं जो चीज़ें हमारे पास हैं वो भी जो इस मोमेंट ऑफ टाइम पे है वो भी उन्होंने ही दी हुई हैं। तो आप अपने तरफ से पूरी तरह से अपना ग्रैटिट्यूड शो कीजिए और जो भी चीज़ें हैं उनको अप्रिशिएट करना स्टार्ट कीजिए, क्योंकि और तभी मिलेंगी और ब्लेसिंग्स और और अपॉर्चुनिटी आपके पास आने वाली हैं। लेकिन अगर जो आपके पास पहले से है, अगर आप उसके लिए thank you नहीं बोलोगे तो कहीं ना कहीं वो डिसरिस्पेक्टफुल हो जाता है, कहीं ना कहीं वो एक अच्छी ट्रेट नहीं होती है। तो आपको जो चीज़ें हैं उनके लिए ग्रेटफुल होना बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है, ग्रैटिट्यूड शो करना डिवाइन पावर को बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है। तभी आपके पास और बहुत ज़्यादा ब्लेसिंग्स और अपॉर्चुनिटीज़ डेफिनेटली पहुंचती हैं। तो आप अपनी जो भी सिचुएशन चल रही है, जो भी लाइफ में आपकी कंडीशंस हैं, उसके ऊपर ट्रस्ट रखिए, अपने डिवाइन पावर के ऊपर ट्रस्ट रखिए, अपने आप के ऊपर ट्रस्ट रखिए और जो भी चीज़ें इस मोमेंट ऑफ टाइम पे आपको करने की ज़रूरत है, जो भी एक्शन लेने की ज़रूरत है, वो भी डेफिनेटली लीजिए, क्योंकि तभी आप अपनी सक्सेस को पा सकते हैं। तो जब भी आपको ब्लू कलर की ड्रैगन फ्लाई दिखें तो अगर आपकी लाइफ में चैलेंजेस हैं तो उसके साथ फाइट कीजिए, उससे लेसन लर्न कीजिए और मूव ऑन हो जाइए। और बहुत ही जल्दी आपकी लाइफ में बहुत नए नए चेंजेस आने वाले हैं, नई बिगनिंग स्टार्ट होने वाली है, तो उसको अप्रिशिएट कीजिए और जितनी भी चीज़ें हैं आपके पास पहले से उसके लिए थैंक यू बोलिए, ग्रैटिट्यूड शो कीजिए और ट्रस्ट रखिए खुद के ऊपर और अपने डिवाइन पावर के ऊपर और अपनी क्रिएटिविटी के ऊपर डेफिनेटली वर्क कीजिए। तो इस वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुशियाँ बांटते रहिए। Bye, take care.